नवस्कार, Competition Committee में आप सभी का स्वागत है और मैं हूँ हेमन प्रजान आईए फ्रेंड आज हम पढ़ते हैं, Competition Science के अंतरगत एक ऐसे टॉपिक को जो हम Everyday हमारे लाइप में इसे यूज़ करते हैं याने Chemistry in Everyday Life यहाँ पर समझें कि इसमें हम समझेंगे कि Medicines and Drugs, जो Chemistry का पार्ट है, किस प्रकार हमारे डेली लाइप में यूज़ होता है और इसे हम Examination Point Abuse से पढ़ेंगे क्योंकि आप व्यापम का पेपर उठाइए, P.S.C. के पेपर उठाइए, National Level के किसी एक्जाम का पेपर उठाइए, आपको यहाँ से कुछ ऐसे Questions डेफिनेटली पूछे जाते हैं। तो चलिए हम समझते हैं आज की सेशन को, जिसमें की Different Type के Medicines और ड्रक्स को समझेंगे, याने पूरे Chemistry का पार्ट है इसमें, और एक Important Disclaimer मैं दूँँगा, Before Starting this Topic, यह Topic बहुत सारा Informative है, यहाँ पर समझने वाली चीज़ें कम हैं, बट Informative चीज़ें बहुत जादा हैं, इसलिए मैं सजिस्ट करूँगा, कि आप इसे जरूर Copy Pain का यूज़ करते भी से Note करना स्टार्ट करिएगा, ठीक है, तो चलिए समझते हैं, तो सबसे पहले यदि हम देखते हैं, Medicines क्या होती है, Medicines या दवाईयां जिसे हम या औसदी जिसे कहते हैं, जो क्या है, किसी भी disease में आप treatment के तौर पर यूज़ करते हैं, या फिर वो हो सकता कोई Pain Relief होगा, या तो Pain Relief होगा, चाहे वो दर्द किसी भी प्रकार का हो, हाथ-पैर दर्द हो सकता है, headache हो सकता है, किसी भी प्रकार का दर्द हो सकता है, या फिर हम कहेंगी किसी disease में यूज़ किये जाने वाला जो आपका treatment में यूज़ किये जाने वाला जो chemical है, हम उसको क्या कह रहे हैं? उसको कह रहे हैं? हम medicines कह रहे हैं. तो वे chemical substance जो क्या है? आपके treatment में use किये जाते हैं, किसी disease में या pain relief के तौर पे use किये जाते हैं human body में. उसे हम क्या कहते हैं? आपको medicines कहते हैं, औसीदी कहते हैं. तो यहाँ पर जैसे कि ये भी दर्द निवारक कहा कहा जाता है, एस्विरीन को, ये tincture iodine होता है, जब आपको चोट लग जाती है, तो इसे लगाए जाता है. या उसका example form है, डेटल ये सेवलॉन यूज़ करते हैं. तो ये एक छोटा सा example हो सकता है medicines का. ये medicines के कई type हो सकते हैं, ठीक है? इसमें अगर हम पहला बात करते है, antiseptic क्या है? तो antiseptic word बड़ा use किया जाता है, पूती रोधी जिसको exam में कई बार पूछा जा चुका है, तो actual में antiseptic means, जो भी micro organisms होंगे, उनके growth को रोगता है या nust करता है, उसे क्या कहते हैं? antiseptic कहते हैं, जैसे कि detol है, savolon है, है ना, civetavalon है, acryflavin है, iodine tincture है, methylene bieroo है, या फिर KMN4 यानि कि potassium permagnate है, ये सब क्या कहलाते हैं? antiseptic कहलाते हैं, क्या याद रखना? छोटे-छोटे points में या पर difference नजर आएगा. अगर इसमें, जो है आपका, like phenyl का percentage, 0.2% है, तो ये कुछ हद तक क्या करेगा? Nust करेगा, और इसके वृद्धी को रोकेगा. लेकिन इसके percentage को हम बढ़ा के 2% कर देंगे ना, तो ये इसका काम, इसका नाम बदल जाएगा. चलो उसकी बात मैं करूँगा, लेकिन आपको पहले antiseptic समझना है, तो antiseptic growth को रोकेगा, और nust करेगा, उसे antiseptic कहते हैं. जैसे आपका अलग-अलग example आ गया. ठीक है? जैसे कि आप data all, ये अलग-अलग जो chemicals या नजर आ रहे हैं, उसका जो है diluted solution को हम क्या है? यूस करते हैं. है ना, उसको घाव अगर अगर को clean कर रहे हैं, मैं यूस करते हैं. और साबून में मिला देते हैं, तो ये भी क्या है? antiseptic का का काम करता है. अब यहाँ पर मैं यह दी बात करूँ, antiseptic के अलावा, एक वर्ड आता है, that is disinfectant. तो disinfectant को हम क्या कहते हैं? V.E. संक्रामक कहते हैं. तो ऐसे chemical, ऐसे chemical जो है, जो micro-organism को completely क्या करते हैं? destroy कर देते हैं. इसे disinfectant कहते हैं. अब आपको समझ में आया, antiseptic or disinfectant में difference. ये completely क्या करेगा? पूरी तरह से उस area में जितने भी आपके chemical या फिर different type के micro-organisms होंगे, उसको completely क्या करेगा? destroy कर देगा. इसको हम disinfectant या V.S.ंक्रामक कहते हैं. है ना, ये living tissues के लिए जो है, बहुत ही dangerous या toxic होते हैं. इसलिए जैसे कि toilet clean करना है, first को clean करना है, तो हमको disinfectant का use करना चाहिए. अगर detol गिरा देंगे, तो certain level तक उसमें वो clean कर सकता है, otherwise वो पूरा नहीं करेगा, क्योंकि उसमें 0.2% ही phenyl का percentage होता है. यहाँ पर देखते हैं कि यह पूरी तरह से like a microorganism को click कर देगा. ठीक है? यह वही point है. वन परसेंट विलियन एंटी जो है, प्रती संक्रामक है, यानि कि and disinfectant है. और यदि 0.2% हम कर देते हैं, तो यह क्या है? आपका antiseptic है. हमने 1 से 2% जो भी ले लोगे, वो क्या है? disinfectant है. और 0.2% ले लोगे, उस case में वो क्या है? आपका antiseptic है. Is it clear? चलो. यह word ध्यान से देखते चलना. दो चीज़ें, दो word में अभी तक बता दिया है. इसके बाद बहुत सारे word आएंगे, अभी 5-6 सब और आएंगे, इसको आपको note करना है. The come to the next part, the analgesic. What does it mean analgesic? Analgesic means दर्द निवारक. अब यह दर्द निवारक दो प्रकार का होता है. एक है नॉर्कोटिक्स और एक है नॉन नॉर्कोटिक्स. ठीक है? कियरफुली समझना. जैसे कि यहाँ पर देखते हैं, वे उसिदियां जो दर्द से आराम दिलाती है, वो analgesic कहलाती है. यह दो प्रकार की होती है. कुछ ऐसे नॉर्कोटिक्स होती है, जो आदद बन जाती है. इसे ड्रग भी हम कह रहे हैं. ठीक है? ड्रगिस एंड केमिस्ट लिखा होता है, इसलिए देखना. जो medical shop का, जो है, वो संचालन करता उसका नाम पर. तो यहाँ पर हम बात करते हैं कि नॉर्कोटिक्स जो जिसकी आदद बन जाती है. और दूसरा है नॉन नॉर्कोटिक्स. क्या होता है दोनों देखो? नॉर्कोटिक्स क्या होते हैं? जनरली alkeloid होते हैं. और जैसे कि हम को पता है कि अफीम, अफीम का नाम जानते हो पैपावर सोमिनी फेरम. क्या मैंने कहा? पैपावर सोमिनी फेरम. इसका बाटनिकल नेम है. और यदि हम, अब वो लोग regularly मसाले में एक वर्ड एक यूज़ करते हैं. खस-खस या poppy seeds. तो poppy seeds क्या है? इसी आपके अफीम का ही उसका जो है, like a flower में पाए जाने वाला stigma या आपका, जो है, वो like छोटे-छोटे particles हैं. मतलब उसके flower में, अफीम के flower में पाए जाने वाला का ही part है, क्या है आपका, जो है, poppy seeds. तो ये बात थोड़ा समझने की जुरत है, जब हम narcotics वाले इस प्रकार के chemical की बात करते हैं, तो ये alkeloid होते हैं. Alkeloid क्या होता है? कुछ chemical substance होता है. Organic substance भी होता है, जैसे कि कुंदरू खाने पर या 10 कम हो जाती कहते हैं. बाइ, कुंदरू कभी एक बार खाएंगे तो कोई फरक नहीं पड़ता है, लेकिन regular भी इस पर कुंदरू खाने पर उसमें एक alkeloid होता है, toxic alkeloid होता है, जो दिमाग की क्रियाविदी को या थोड़ा functions को थोड़ा slow कर देता है. ठीक है? तो इसलिए वो थोड़ा toxic है, कभी गवार खाने से कोई फरक नहीं पड़ता, ये बात याद रखना. ठीक है? तो alkeloid होते हैं और वो अफीम में पाये जाते हैं, जो अधिक मातरा में लेने पर इसलिए निद्रा या बेहुसी होती हैं. आपका heroines, या अलग-अलग पार्ट जितने भी chemicals होते हैं, ये कितने भी जो हैं, वो solid chemicals भी हो सकते हैं, liquid chemicals भी हो सकते हैं, इसलिए उसको हम drug के तौर भी कहते हैं. ठीक है? खासी आने पर हम क्या use करते हैं? कभ सिरब यूज़ करते हैं? उसमें भी थोड़ा सा वो non-narcotics चीज़ें होती हैं. ठीक है? तो इस प्रकार याद रखना, morphine, heroin, codeine, ये सब क्या है, आपके narcotics type के क्या हैं? दर्द निवारक हैं. Non-narcotics की बात जैसे कर रहा था, आपको कभ सिरब में जो use करते हैं, वो है, इवन जो दर्द निवारक, aspirin जो है हमें इसा दर्द निवारक के नौर पर याता है, non-narcotics में, ठीक है, ना, pain killer हम ये word यूज़ कर देते हैं, लेकिन वास्ता में वो analgesic कहेंगे, ठीक है? तो दर्द निवारक, औसिदियां, जो क्या है, anti-piratic जोर को कम करने वाली भी हो सकती है, इसका मतलब ये है, अगर इसमें paracetamol का एक जो formula है, है ना, वो भी अगर करेंगे तो आपका जोर कम कर देगा, fever कम कर देगा, यदि इसमें क्या है, आपको headache हो रहा है, imagine करिया आपको headache हो रहा है, तो उसमें याद रखना, कि वो analgesic properties होने के कारण ही आपको क्या है, उसमें pain से आपको relief मिल रहा है, ये बात है clear हो गई, तो ये आपको non-norcotics का category है, come to the fourth part, that is anti-piratic, anti-piratic क्या है, जो तेज बुखार में भी क्या है, आपका body का temperature कम कर देगा, उसे हम क्या कहते हैं, anti-piratic कहते हैं, देखो, starting से मैं कह रहा हूँ, पहला हमने antiseptic देखा, फिर हमने disinfectant देखा, तीसरा word हमने पिछले में देखा, analgesic देखा, चौथा word हम देख रहे हैं, anti-piratic देख रहे हैं, तो anti-piratic क्या है, जो body temperature को कम कर देती है, reduce कर देती है, जब उखार आता है, 101 Fahrenheit आपको उखार आगया है, 102 Fahrenheit उखार आगया, उस case में ये कम करने का काम करेगा, तो aspirine, analgene, paracetamols, है ना, ये सब जिसे kelpol खाते हैं, तो वो क्या है, paracetamol का ही formula है, तो ये सरीर के temperature को कम करती है, है ना, सामान ये ताप को कम नहीं करता, जैसे हमारे body का normal temperature, जो रहेगा, उससे reduce नहीं करेगा, ठीक है, चाहे Celsius में लें, चाहे Fahrenheit में लेंगे, ठीक, ये बात है clear हो गई, now, anti-malerials, जो malaria नासक होता है, जैसे बच्पन से सुने होगे, कुनैन, कुनैन जो है, जो है, वो anti-malerialistic जो है, आपका medicines है, ठीक है, तो anti-malerial, malaria की case में, बुखार आता है, सरीर का टापमान कम करने के लिए, काम में आने वाली, जो anti-malerial medicines कहलाती है, जैसे कुनैन, chloroquinine, paracunine, prima quinine, इस पकार की चीज़ें आ सकती है, तो quinine वर्ट देखते हैं, आप मून के टिक कर देना, वो anti-malerial medicine है, next part, है ना, next part देखते हैं, अब आता है, transquillizer, what does it mean, transquillizer, वे chemical substance, जो आपके central nervous system को affect करता है, उस पर क्रियागर के मन को सांत दिलाता है, यह कब जौरत पढ़ता है, इसकी बात में करूँगा, लेकिन पहले समझो, हमारे body में क्या है, central nervous system है, और peripheral nervous system है, central nervous system हमारा brain, और उससे पीछे निकलने वाली क्या है, spinal cord है, और peripheral nervous system बात करते हैं, हमारे पास कि इससे निकलने वाले हमारे हाथ का जिससे moment है, पैर का moment है, या आप जो body के जो periphery में जो मौझूद है, परीधी में जो मौझूद है, वो peripheral nervous system है, यह बात याद रखना, जैसे brain से निकलने वाले को, brain से निकलने वाला, को हम क्या कहते हैं, cranial nerves कहते हैं, 12 pairs हमारे body में cranial nerves है, और यदि हम बात करते हैं, spinal cord, तो इस spinal cord से निकलने वाले nerves को क्या कहते हैं, spine nerves कहते हैं, यह बात धिया रखना, तो यह जो है periphery बनाते हैं, यह सरीर के सभी भागों में इस प्रकार, जाल यहने network टाइप पूरा फैला हुआ है, जिसे मैं हाथ का moment कर पा रहा हूँ, यहां दो चीजों के कारण हो रहा है, एक तो blood circulation हो रहा है, दूसरा, यहां पर हम बात करते हैं, nerves गए हुए हैं, जिसी को paralysis हो जाता है, तो यह हाथ पूरा उपर नहीं उठा सकेगा, यह जिस पार्ट में आपका paralysis होता है, उस area के nerves क्या हो जाते हैं, कुछ समय के लिए dead हो जाते हैं, उसके बाद वापस से physiotherapy करने पर, वो फिर से बन जाता है, वापस वो काम करने लगता है, तो यह बातों को समझेए, कि जब भी हम transquillizer medicines देंगे, तो वो क्या होगा, सरीर के central nervous system पर क्रिया करके, वो को क्या करेगा, उसको release normal करेगा, और उसे हम प्रसान तक किया, transquillizer या calming effect कहते हैं, ठीक है, क्योंकि यह पदात, brain disease में भी, brain से related सभी type के functions में काम आते हैं, देखो, कुछ brain disease का नाम जो exam में पूछा गया, meningitis सुने हो, meningitis आपके, bacteria से भी हो सकता, virus से भी हो सकता है, bacterial meningitis ज़्यादा dangerous होता है, as compared to viral meningitis, जिससे क्या है, brain के उपर, जो meningitis हैं, उसके उपर जो, membrane है, उसे meningitis कहते हैं, है ना, उसके उपर जो आवरन है, जो membrane है, उसे meningitis कहते हैं, अगर उसमें swelling आ जाए, उस पर क्या हो जाए, वो क्या कहना चाहिए, full जाए, उसमें sangrament हो जाए, infection हो जाएगा, तो पूरी जैसे वो फूल जाता है Swallow हो जाता है That's why हम उसे कहते हैं उसे कहते हैं आपका meningitis कहते है ठीक है? तो उस case में भी ये काम आ सकती है ठीक है? याद रखना Saipo-therapeutic जो है जो है ये आपका जो है आपका जो है बेसिकली ये क्या है सब medicines है तो sedative या hypnotics होते हैं और दूसरा mood elevators होते हैं देखो कुछ लोग जो आवसाद में आ जाते हैं depression में आ जाता है तो anti-depressant वाले medicines लेते हैं क्या है? समझते हैं चलो ये बात है समझ में आई? Transqualizer जो central nervous system करेगा तो देखो इसमें sedative वाला पहला चीज़ देखो जो क्या है? nervous system का tension कम करती है nervous tension कम करती है थोड़ा relaxation मलता है इसका BP भी बढ़ा हुआ है है ना tension बेवज़ा ले रहे होते हैं बहुत ज़्यादा aggressive हो जाते हैं ठीक है? उस case में हम कहते हैं आपके लिए बेवज़ा जो है इतना headache लेने की ज़रत नहीं है अब देखो इस point को समझो यह है anti-depressant जो है वे medicines जो कोई व्यक्ति क्या है बहुत निरास हो जाता है depression में आके जाता है हमेशा depression depression में कोई confidence ही नहीं आ रहा है कई बार ऐसा होता है हम exam के त्यारी कर रहे हैं mood off हो जाता है mood off होना वो temporary चीज़ होती है depression में चले जाते हैं करना है कैसे करना है बहुत ज़्यादा तो उस depression से वापस उसको उसके mood को refresh करने के लिए elevate करने के लिए हम यूज करते क्या करते हैं हम इस प्रकार anti-depressant जो है यूज करते हैं इसमें की benzydrine, amphetamine यह सब क्या है, medicines होते हैं जो क्या है, anti-depressant के तौर पर यूज किये जाते हैं now, next one देखिए, यहाँ पर आता है है ना anesthetic anesthetic को आपको पता होगा भई anesthetic जैसे किसी को चोट लगे वहाँ टाका लगाना है तो stitching करना है, टाका लगाना है उस case में हम कहेंगे वो क्या है, उस local anesthesia वहाँ पर देंगे, उस area में ताकि वो आपको जो है, जब टाका लगाएगा तो आपको कोई दर्द भी नहीं होगा लेकिन एक होता है कि उसे हम कहते है, general anesthesia जो general anesthesia क्या होता है कि आपको बेहोस करके कोई surgery वगरा करनी है, उस condition में ये word use किया जाता है वे chemical substance जो local होगा एक है ना, local दर्द या इस्थानिक दर्द के प्रति चेतना सुन्यता याने की insensibility आए, तो उस case में हम उसे anti anesthetic कहते हैं anesthetic या anesthesia उसे word use किया जाता है उस process को, तो anesthesia anesthesia देना मतलब बेहोस करना पूरे body को बेहोस करेंगे तो general anesthesia है related कोई body part को हाथ, पैर वगरा जहां पर भी damage हो गया है, चोट लग गई वहाँ पर टाका लगाना है, एना stitching करना है, तो उस case में हम कहेंगे वो क्या local anesthesia है ठीक है, चलो इसको देखते हैं कि दोनों के example, जो बेहोस करेगा बड़े-बड़े surgical operation में इस परकार का anesthesia दिया जाता है, आदा गंटा एक गंटा में वापस आपको host में आ जाते हैं यहाँ पर बात करते हैं, दूसरा कि अगर हम local anesthesia की बात करेंगे तो सरीर के वो छोटे से भाग को जहाँ पर operation किया जाना है, उसी area में हम इस परकार का anesthesia देते हैं तो jelly रूप में oxy-lokane spray के form में ethil chloride वगरा होता है, इसे football का match हो रहा है, चोट लग गई, cricket का हुआ चोट लग गई, तो देखना कि spray करते हैं वो local anesthesia है वो दर्द को कम कर देता, फिर वो related batsman या baller जो है आप वो काम करने लगता है फिर से ठीक है, ये बात ध्यान रखना injection के रूप में भी लेते हैं, प्रोकेन कहा जाता है ठीक है? और यदि हम normal anesthesia की बात करते हैं, तो आप बच्पन से पढ़ते हैं chloroform, CSCL3 को हम यूज करते हैं किसके लिए आपको chloroform को यूज करते हैं anesthesia के लिए, डाइविनाइल ether को है, भी यूज करते हैं इन जनरली हम बच्पन से सुनते आए हैं nitrous oxide, है ना, उसे क्या है हसाने वाली gas भी कहते हैं तो थोड़ा anesthesia आ जाता है उसमे एथिलीन से भी आ जाता है है ना, cyclopropane से भी आ जाता है तो ये चीजें आपको याद रखनी है चीक, come to the next point ये पूरा development है ये आपके लिए requirement नहीं है इसको आप skip कर सकते हो है ना, बट वहाँ पर याद रखना कि 1844 से nitrous oxide से लेकर हम देखते हैं कि बहुत सारे advance में आजकल जो है इस प्रकार के जो है anesthesia यूज किये जाते हैं ये बहुत बच्पन से सुनते आओगे antibiotic, क्या है antibiotic का मतलब antibiotic क्या होता है antibiotic मतलब क्या है यहाँ अगर bacteria के against काम करने वाला medicine antibiotic कहलाता है इसे anti-bacterial medicine भी कहें या anti-biotic कहेंगी भी तो भी पता होगा प्रतीजविक आपको पता होगा है ना Alexander Fleming के बारे में सबसे पहले penicillin का उन्होंने खोज किया था तो penicillin क्या है bacteria के विरुद्ध काम करने वाला एक antibiotic medicine है तो वे chemical substance जो microorganisms के द्वारा बनाए जाते हैं इसे कवग, bacteria, fungus वगरा और ये दूसरे सुक्ष्विजियों के विरुद्धी को रोकने में काम आता है तो इसे anti-biotic कहते हैं ठीक है और anti-biotic जो है जो है बहुत useful होता है बहुत effective होता है ठीक है देखो एक बात आपको समझनी है पेनिसीलीन की खोज को भी जब उन्होंने अलेक्जेंडल फेमीन किया था जो extract प्राप्त किया था वो bio organism से प्राप्त किया था और उसी bacteria के against में उसको use किये थे तो ये medicines कोई plant से भी मिल सकते हैं कोई fungus से भी मिल सकते हैं कोई bacteria से भी मिल सकते हैं कहीं से भी मिल सकते हैं पेनिसीलीन हो गया स्टेप्टोमाइसीन हो गया क्लोरोमाइसीटीन हो गया टेटरसाइकलीन हो गया इससे जरूर याद रखें इसे जरूर याद रखें ब्रॉंकस में जो infection वगर होता है उसमें abscesses, गलगोटू ये आदी में सब चीज़ें use किया जाता है ठीक है? आपका वैसे हम कुछ और जो है like कुछ artificial antibiotic देखो, biotic ये word जो use हो रहा है न तो वो bio organism से प्राप्थ हो रहा है तो एक तो natural होता जिसमें मैंने fungus, bacteria वगर से extract निकालोगी ये कहा मैंने वैसे ही कुछ चीज़ें होती है जो क्या होती है basically कि artificial उसे बनाए गया है तो artificial जैदी बनाए गया है तो जिसे streptomycines है ना हम टीवी में use करते है chloromycetine हम typhite ठीक है salmonella typhi नाम के bacteria से होता है तो typhite से use करते है meningitis जो bacteria virus दोनों से होता है इसके विरुद दबे हम anti-biotic यूज़ करते है तो जैसे कि anti-viral medicine अलग हो सकते है है ना anti-vyrotic मैं कह सकते भी है और यहाँ पर anti-biotic है ये तो ये bacteria वाला meningitis है pneumonia, diplococcus pneumonia मैंने कह दिया diarrhea, dysentery वगर ये सब में चीज़ यूज़ की जा सकती है बात है समझ में आई तो ये याद रखना tetra cycling किसी को तेज बुखा रहे trachoma जो आँख की disease है ठीक है dysentery अरे जो है दस्त जो होता उसी को dysentery पेचिस कहते है उसे मूत्रमार्ग में कोई संक्रमन आता है पेचाब में जलन वगर आती उसकेस में यहाँ पर हम यूज़ करते हैं एंटिबायोटिक यूज़ करते है तो these are the example of different type of एंटिबायोटिक्स प्रतीजयविक, बात है समझ में आई चलो, अब बात करते हैं सल्फा ड्रग, what does it mean सल्फा ड्रग, तो सल्फा ड्रग क्या होता है यह भी बहुत ही ज़्यादा powerful medicines होते हैं है ना इसके उच्च प्रतीजयविक सकती, high antibacterial जो है properties पाई जाती है और यह क्या है, basically उन medicines का group है जो सल्फीना माइट का जो है उसका जो है variant है या उसके derivatives है सल्फा ड्रग का मतलब ही समझो ना बही, सल्फर का ही compound यहने सल्फीना माइट मतलब amide वर्ड जुड़ा है यहने CO-NS2 वर्ड जुड़ा हुआ है ठीक है, amide वर्ड जुड़ा है तो सल्फीना माइट का क्या है यह derivatives है याद रखना इसमें हमेशा क्या है, अलग-अलग वर्ड यहाँ पर यूज़ किया जा रहे है जैसे सल्फा थाइजोल सल्फा थाइजोल आपको infection में यूज़ किया जाता है सल्फा पिरिडीन, pneumonia में यूज़ किया जाता है सल्फा ग्वानेडीन बेसिक जो dysentery या दस्त वगर में काम आता है ठीक है, वैसे हम बात करेंगे सल्फा डाइजीन, यह तो बहुत सुने होगा सल्फा डाइजीन क्या है, dysentery और आपको जो है like a throat या गले में कोई problem है urine में कोई problem है, उस case में इसे सल्फा डाइजीन मेडिसीन यूज किया जाता है, ठीक है next one, यहाँ पर आगे कुछ बातें समझते हैं कि कुछ ऐसे भी मेडिसीन्स हैं, जो हमको आयरवेदिक फॉर्म में मिलता है जैसे कि awesomeum, sanatum या तुलसी, घर घर में तुलसी होती है, तो तुलसी के पत्ते में भी कुछ ऐसे positive alkalites होते है, positive chemicals होते है जो आपको यहाँ पर medicines का काम आता है, ठीक है वैसे ही आप अलग-अलग जितने भी आयरवेदिक जो medicines होते हैं, उनके भी उन plant के extract का किसी का, क्या है root का किसी का stem का, किसी का leaf का किसी के, उसके like flower का, इनके extract से भी different type के medicines आपको मिलते हैं तो आज के session में हमने केवल ये समझा, कि केवल कुछ artificial medicines से ही सब चीज़े नहीं चलती बलकि यहाँ पर बहुत सारे ऐसे chemical के name हैं उन name पर आधारी different type के nomenclature आपने देखा कि antibiotic, antipyratic या analgesic या antibiotic अलग-अलग जो words आपको मैंने बताया ये properties वो natural content में भी मिल सकते हैं और इसे क्या है, आपके factors में pharma industry के द्वारा बनाये भी जाते हैं तो दोनों ही case में, जो उसका जो chemical होता, वो same होता, इसे sulfur drug होगा तो sulfenamide मैंने कहा वो हो सकता है कि वो natural में भी मिले वो artificial भी मिले antibiotic कई बार क्या होता है कि कोई चोट अगर लगते ही, कोई पत्ती को निचोड के हम क्या गहते हैं, उसको क्या है उसका rust को डाल देते हैं, तो एंटिबायोटिक का काम करने लगता है, लेकिन वही factories में भी बन सकता है, ठीक है तो याद रखना कि regular life में use होने वाले इन drugs और इन medicines को आप जरूर याद रखना, at least उनके word में ही answer छुपा होता है, और इसी के base पर हम यहाँ पर इस related person आप बना सकेंगे तो paracetamol is not a medicine that is formula, और उस formula पर based जो medicine है, उसको हम paracetamol ही कह देते हैं calpol उसमें भी paracetamol है paracetamol itself paracetamol medicine है, और formula भी है तो यह बातें आपको ध्यां रखनी है, तो different type के कोई भी problem होती है तो तुरंद के तुरंद आपको medicine लेने से बचना चाहिए, क्योंकि आपके body में antibody बनना बंद हो जाता है, तो थोड़ा बहुत आपको अपनी immunity बढ़ाने के लिए क्या करना पड़ेगा, नेचर के साथ bonding बढ़ानी पड़ेगी, उसके साथ acclimatize होना पड़ेगा, अनुकुलित होना पड़ेगा, गर्मी है तो थोड़ा गर्मी सहन कीचिए, ठंड है तो sweater थोड़ा कम use करिए, ठीक है, कभी बारिश में, जब पहली दूसरी तीसरी बारिश हो जाती है, तो कभी भीगने निकलिए, इससे क्या होता है, कि आपकी body की immunity बढ़ती है, resistance power बढ़ता है, क्योंकि वो nature के साथ, हम bonding share कर रहे हैं, उसके साथ बंधन बना रहे हैं, उससे भागना नहीं है, ठीक है, यह आपको adventure sports में भी जिखाया जाता है, आप हिमाले reason पर कभी जाईए, adventure करिए, तो आपको कान ढखने नहीं देंगे, कितना भी temperature हो, minus में temperature भी होगा, तो कान ढखने से मना करेंगे, अगर आप adventure करना जा रहे हैं, ठीक है, उसके बाद acclimatize हो जाएंगे, तो फिर वहाँ पर वो resistance power आ जाती है, आई हो भी बाते clear होई, ठीक है, अब चुकि आप different type के exams के notification आने वाले हैं, तो आप मैं बहुत सारे objective के session भी लेकर आऊंगा आपनों के लिए, जो science based होगा, technology based होगा, और upcoming classes में हम एक नया ही और important topic पढ़ेंगे, जो आपके लिए पूरी ते से नया होगा, that is 6G and 5G, कि आने वाले समय में 5G and 6G के दुनिया किस परकार transformation लेकर आएगी, इन सब को लेकर next session में हम मिलेंगे, और कुछ mathem edition के नाम भी बचे हुए, उसको भी मैं बहुत जल्द cover कराऊंगा, जो आपके लिए helpful रहेगा, ठीक है, तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, मिलते हैं next class में, thank you so much, have a nice day.